नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे YouTube channel sciencestudyhub पे स्वागत है। प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज़। ठीक है, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज़ कुछ एंगल्स के, some specific angles. Specific angles हम किन को लेते हैं, जैसे जीरो डिग्री हो गया, thirty, forty five, sixty, ninety, these angles are known as specific angles. अब हम इनके ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज़, ट्रिग्नोमेट्रिक वैल्यूज़ हम इनकी निकालेंगे, किस तरह से आती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उसके लिए हमें सबसे पहले एक टेबल बनानी है, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो टेबल उसको हम बोलते हैं। This is known as trigonometry ratio table. ठीक है, सबसे पहले यहाँ पे हम लिखेंगे एंगल्स, जो हमारे एंगल्स होंगे। ठीक है, फिर यहाँ पे हम किसके लिए angles three four five six columns में बना लेती हूँ पहले, फिर अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं इनको। ये आप अपनी नोटबुक में अच्छे से नोट्स बनाइए, चाहे पेजेस पे, बहुत काम आने वाला है। ये बहुत यूज़फुल चीज़ है जो हम आज करने जा रहे हैं। ठीक है, यहाँ पे मैं लिख देती हूँ एंगल्स, दोनों साइड एंगल्स आएंगे। ये मान लिया ज़ीरो डिग्री है, ये थर्टी, ये नाइन्टी, सॉरी फोर्टी फाइव आएगा पहले, फिर सिक्सटी डिग्री, फिर नाइन्टी डिग्री। ठीक है, यहाँ पे आएगा साइन ए के लिए, कोस ए के लिए, ठीक है, टेंजेंट ए के लिए, कोसिकेंट ए के लिए, सीकेंट ए के लिए and then cot of A के लिए। ठीक है, ये सारे के सारे हमने इस ऐसे लिख लिए हैं इस फॉर्मेट में। फिर अब हम देखते हैं साइन ए के लिए जो वैल्यू होती है, साइन ए मतलब यहाँ पे अब ज़ीरो डिग्री के लिए हम वैल्यू लिखेंगे साइन की। साइन की जो ज़ीरो डिग्री के लिए वैल्यू होती है वो होती है ज़ीरो। ओके, साइन की जो थर्टी डिग्री के लिए वैल्यू होती है वो होती है वन बाई में टू, फोर्टी फाइव के लिए होती है वन बाई में रूट टू, सिक्सटी डिग्री के लिए होती है रूट थ्री बाई में टू एंड नाइन्टी डिग्री के लिए होती है वन। ठीक है, फिर आती है कोस की बारी। कोस ए के लिए वैल्यू होती है वन, ठीक है, कोस थर्टी के लिए होती है रूट थ्री बाई में टू, फोर्टी फाइव के लिए वन बाई में रूट टू, कोस सिक्सटी के लिए वन बाई में टू एंड नाइन्टी के लिए ज़ीरो। अब देखिए इसमें आपको एक लॉजिक मैं बताती हूँ। जैसे साइन ए के लिए ऐसे गई, कोस उसका इन्वर्स होता है, साइन का इन्वर्स होता है कोस, तो उसके रिवर्स केस में उल्टी वैल्यूज़ आ गई। जो ज़ीरो के लिए थी वो नाइन्टी, जो सिक्सटी के लिए थी आ, वो देखो वो नाइन्टी के लिए चली गई। ठीक है, यहाँ पे थर्टी के लिए थी वन बाई टू, यहाँ पे रिवर्स हो गई है, ऐसे यहाँ पे सेम आ गई है, इधर ये इधर क्रॉस हो गई ना ये एक दूसरे से।
फिर टेंजेंट की बारी आती है। अब टेंजेंट का फॉर्मूला था एक साइन ए बाई में कोस ए। टेंजेंट की भी हम यहाँ से इजीली निकाल सकते हैं, साइन बाई में कोस ज़ीरो, साइन बाई में कोस, यहाँ पे क्या बचेगा अकेला वन बाई में रूट थ्री, ठीक है, साइन बाई में कोस वन, इसको इससे डिवाइड करेंगे, यहाँ पर क्या बचेगा अकेला root three and one by में ज़ीरो क्या होता है, वन बाई में ज़ीरो होता है infinite, infinity, this is not defined, ठीक है, ये नॉट डिफाइंड होगा, वन बाई में ज़ीरो इन्फिनिटी होता है, तो यहाँ पे लिख देंगे हम नॉट डिफाइंड, इसकी कोई वैल्यू एग्जैक्ट नहीं होती। फिर आती है अब टेंजेंट और कॉट में रिलेशन होता है, कॉट की उल्टी होएँगी सारी, यहाँ पर क्या आ जाएगा नॉट डिफाइंड, यहाँ पर रूट थ्री, यहाँ वन, यहाँ one by root three and यहाँ पर ज़ीरो, देखिए ठीक है। फिर इसके बाद आती है कोसेक और सेक की बारी। अब कोसेकेंट क्या होता है, अ, यहाँ पर आ जाएगा नॉट डिफाइंड, नॉट डिफाइंड, इसकी वैल्यू क्या आएगी टू, इसकी रूट टू, इसकी टू बाई में root three and this is all, यहाँ पर क्या आ जाएगा वन, ठीक है। अब सीकेंट में क्या हो जाएगा, इसका उल्टा हो जाएगा वन, टू बाई में root three, root two, two, not defined, ठीक है। इजीली आप इस टेबल को याद कर सकते हो। आपको मेन जो याद करनी है साइन के लिए याद करनी है वैल्यूज़, कोस के लिए याद करनी, साइन के लिए याद करनी है, कोस के निकल जाएगी, उसी से टेंजेंट की निकल जाएगी, टेंजेंट से कॉट की आ जाएगी, कोसेक के याद करेंगे सीकेंट की आ जाएगी, साइन और कोसेक के याद करनी है बस आपको, बाकी सारी वैल्यूज़ जो हैं बहुत ईजी हैं, ठीक है। अब जैसे जैसे एंगल ए इंक्रीज़ हो रहा है, एंगल ए ये है, एंगल ए है, एंगल ए नाम दे दिया इसको हमने, ये एंगल ए की वैल्यूज़ हैं और ये उसके लिए डिफाइंड है हमारे पास जो भी टर्म है। अगर एंगल ए की वैल्यू इंक्रीज़ हो रही है जीरो से नाइन्टी डिग्री, तो साइन ए की वैल्यू क्या हो रही है, इंक्रीज़ हो रही है, and cos A reverse case होगा, कोस ए की वैल्यू क्या हो रही है, डिक्रीज़ हो रही है, ठीक है। तो ये टेबल है, इसको हम एक बार एक वीडियो में शॉर्ट ट्रिक्स पे भी बनाऊंगी, इसको ईजिली याद करने का, वैसे मैंने इसमें बता दिया है एक बार। और इसके न्यूमेरिकल्स, इसके क्वेश्चंस जो भी आते हैं एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से या इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस जो भी हैं वो भी हम करेंगे, ठीक है। Thank you so much for listening my video carefully. आगे भी वीडियोस आती रहेंगी, आप अपना प्यार दिखाते रहिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को, लाइक कीजिए, तो इससे अच्छी अच्छी वीडियोस आपको देखने को मिलेंगी। तो हमारे साथ जुड़े रहिए। Thank you so much.